कि अगले वेल्कम बैक टूप एमसी की सिरीज और को को रिजनिंग की सिरीज चल रही है जिसमें अगला टॉपिक है आपका क्लोग क्लोग और के लिए दो टॉपिक बहुत इंपोर्टेंट है जिसमें इसे आपको एल्टरेट कोशन पूशता है बहुत बार ऐसा होता है कि क्यान रहेगा आपको क्लोग करने कुछ तो यह अल्टरेट है तो उस हिसाप से एटॉपिक हमारा क्या हो जाता बहुत इंपोर्टेंट हो जाता है और कभी कबार ये वाजर प्रस्त है वह आपके व्यापमने भी थूशता है ठीक है क्लोग को करने से पहले हम कोस्टन से पर यह हम जानते हैं क्लॉक एक इस तरीके से होता है यहां पर बारा बसता है यहां पर छे बसता है यहां पर तीन और यहां ति एक दो कि चार पाठ शाम आठ क trap suspend यह हम जानते हैं ज्टियू होता है एक हमारे पास होता है मिनट वाला सुई होता है एक जो बड़ा वाला सुई होता है यह हमारे पास मिनट वाला सुई होता है और एक छोटा वाला सुई होता है जिसका हम लोग यहां पर क्या बोलते है आवार है बतलब घंपे कर ठीक है यह जो एक कंप्लीट चरकर यहां से लेकर यहां तक का लगता है तो है दूसरा अब यहां से बारा के बीच में तो इसकी बीच में क्या होता है एक दो तीन चार एक दो तीन चार पांच ऐसे घंटे वाले में बोलेगा तो यहां पर एक घंटे को करेगा को करेंगा सिमिनरले दो को बोलूंगा तो दो क्या करेगा गंटे को करेगा और बॉलूंगा किस एक हमारे पास को ह एक है किण को करेगा कि केawn हा पूद है हमारे पास 12 घंट को मैं लिख सकता हूं 11 प्लस 8 घंटा मतलब 11 बचकर 60 मिनट इसको लिखा जा सकता है कि 13 लिखा जा सकता है साथ हमको यहां पर इसको लिखा जा सकता है ठीक है अब इसका जो पहला प्रोषन होता याद रखना हमको यहाँ पर क्या करना है उसको 1160 से यहाँ पर क्या करना है हैं माइनस करने हम सिर्फ ऒयाद अजय सबस्ट करना है कि इस गड़ी में दो बचक 540 बचमिंगे उस व्क्त कितना बजा होगा तो वह हमारे पास क्या होगा इस को हमisto करेंगे 11 यह उसको 11-8 से कह से लेंगे? माइनस करें, ठीक है? यह हमारा पहला QWrosion होगा, ठीक? अब इसके दूसरे concept में चलते हैं, क्या को होता है? अब इसके दूसरे concept में चलते हैं, वहाँ पर क्या को होता है? अब concept को जिस प्रकार है, कि यह जो आपका है यह जो आपका घंटे का सुई है घंटे का सुई बहुत स्लोली करता है घंटे का सुई यहाँ पर क्या करेगा बहुत स्लोली करेगा मतलब सपोस्व आपको यहाँ पर 12 बज़ा है और यहाँ पर एक बज़ा यहाँ पर कितना बज़रा है एक बज़रा अब होगा क्या कि यह ज लेकिन यह जो मिनट वाला है ना यह बहुत पांच मिनट ट्रेवल किया है तो इसका मतलब क्या हुआ अगर घंटे वाला अगर घंटे वाला पांच मिनट ट्रेवल किया है ज्याद से समझना गंटे वाला पांच मिनट ट्रेवल किया क्यों बारत लेकर कहा तक पहुंचा है ए गंटे में पांच मिनट ट्रैवल करेगा तो यह जो मिनट वाला है वो मिनट वाला कितना ट्रैवल करेगा मिनट वाला ट्रैवल करेगा हमारे पास साट मिनट को ट्रैवल करेगा बहुत इंपोर्टेंट है इसको समझना ठीक है तो गंटे वाला अगर क्या करेगा पांच मिनट ट्रैवल करेगा तो मिनट वाला कित्य ट्रैवल करेगा मिनट वाला क्या करेगा अपने पास 60 मिनट पर यहाँ पर क्या करेगा ट्रैवल करेगा इस चीज़ को यागतना अब जब यह complete चक्कर मारता तो मारे पास क्या होता है पांच मिनट होगा यह जो पांच मिनट हुआ इसका मतलब पांच मिनट कहा पर एक में पांच आपर क्या मिनट वाला एक यह अपर क्या घंटे वाला है यह किसको रिकांट करेगा मतलब यहां से लेकर यहां से स्टार्ट कि यहां तक पहुंचा तो कितना हुआ तीस वैसी अब अगर सब्सक्राइब यह दो बजाएगा तो कितना हो जाएगा अगर सब्सक्राइब यहां पर आगा तो कितना हो जाएगा एक सब्सक्राइब यहां तक पहुंच जाएगा तो मैं यह बोच सकता हूं गंटो वाला अगर चला है पांच मिनट वाला किता चला है इसको मतलब इस कंचिनरेशन में जो मिनट वाला सुई है अगर यह एक यहां तक पांच मिनट आया है तो मिनट वाला जो सुई है वो इससे कितना चला है मिनट वाला जो सुई है यह पहला कन्दिश्ण हमारे पास यह हुआ किनी आपास कहा हुआ हुआ पहला कंडिश्ण हमारे पास यह हुआ दूसरा कंडिश्ण अपन देखते है अब अगर यह बिद्स यहां तक पांच मिनट में यह से लेकर ने कर यहां तक आग् Every time तहसं मतलब गंटे वाला जो है यहां पर क्या चला है है तीक है तो इसका मतलब यहां पर क्या होगे घंटे देलहां मिनट वाला पुर् advisor करेगा तो उसी प्रकार अगर मान लो स्वरी्य वाला कितना चल रहा है मिनट वाला चल रहा है क्योंकि यह पूरा बटे 60, कितना हुआ, आधा त्रेवल करेगा, कितना करेगा, आधा डिकरी टैवल करेगा, इस चीज़ को याद रखना, मतलब अगर मिनट वाला दस मिनट चला है मान लो अगर मिनट वाला बहुत तेजी से यहां तक आया है तो गंटे वाला उत्ता तेजी से तो आएगा नी गंटे वाला धीरे धीर आयागा तो गंटे वाला उस 10 मिनट में अगर मिनट वाला मान लो 10 मिनट ट्रैवल किया है तो यह जो घंटे वाला सुई है वो कित्त ट्रैवल किया 10 इंट्र आधा तो कितना हो जाएगा 5 डिगरी. आ पांच डिगरी चलाए पूंकि यह बहुत दीर ऐसे यहां तत्र आएगा थिक यह तोतल यहां पर किता हवा अगर मिनट के बारे उपढा के तो टोटल 360 डिगरी होता है और अगर मिनट के बारे बाद के सब्सक्राइब ज़्यक्राइब करेंगों कित्था धाया तो कित्ता मिनिट हुआ सब्सक्राइब शब्सक्राइब घ।र हई उसे पिगेरी है इवेक गilly को स्लोट है से जुआऩरा अठ्रा इच्पर फिर अगें चे आट्रा कुरी सबस्ते प Конेषर असे 60002 च्पर है कितना हो जागा 340 डिग्री होगा यह वाला कॉंसेट को याज रखना यह पहला चीज यह बहुत इंपॉर्टेंट कॉंसेट ठीक यह पहला वाला हुगा इसका जो में कोशन पूछता है यह आपको यह पूछता है जो आपसे में कोशन है एक आपका घड़ी स्लो हुआ फास्त किया या पूलेगा एक पर्टिकुलर डिग्री जैसे बोलेगा कि पाच और 6 के मध्य में ऐसा कोन साय कोगा जब दोनों के बीच में 180 ठीक होगा या दोनों के बीच में यहाँँए लudi दोनों के पूशन हम ज्यादा इसको ध्यान देख लो कि स्कून रहे लेकित ठीक है फिर हम लोग तुरंत आगे बरेंगे एक इंपॉर्टेंट कॉंसेट्ट के साथ ठीक है अब अब यह आतरा हुआ एक दो इन चार पान शे चार आट नो डज गया का के अबारा अमारा बेस है और हम यह मुन के चलते हैं कि 12 से घड़ी का स्टार्ट हो रहा है तो हम 12 से अपन स्टार्ट करें तो बारा को अब मान लो एक बज रहा है इसा अब जाती हैना है कि जो है फिल्ट है अब एक से दो कैसे बज़ेगा एक इस दो ऐसे बजेगा यह बहुत दीर दीर तो उसमें एक ऐसा टाइम होगा जब दोनों की बीच यहां पर क्या होगा जिरो डिग्री मतलब क्या होगा दोनों यहां पर क्या होगा समान दिशा दोनों यहां पर क्या होगा समान दिशा में होगा या पोलाइड करेगा यह दोनों इक दूसे के उपर आगा कि गंकि घंटेवाला सुई नीचे होगा मिनट वाङ उ मिनट ह मे अपर चेंद घंप घंपा घ्रेक्षण के अनकर होंगा तो एक गंटे में कित्धे बार होता है कि याघन से यह थे मैं इसी हो यहां M कि ऐसे एक बार मिलेगे तो यह बारा गंटे में कितले से बार ज़ोड़ नेगा 11 र को इसी प्रकार दिन में प्रकार हो टा कुर इसा ऐसा टाइम होगा जब एक ऐसा टायम होगा जब यह दीरे यहां पहुंचा हो गाई यह एक गंटे में गिन लेंगे इक वहाँ पर कब होगा इसे लिए ये भी क्या होगा एक खंटे में एक बार होगा और बात करेंगे एक इसको छोड़के अन्य कोई इसा भी डिग्री हो उसको छोड़के अन्य कोई सब्सक्राइब गैले सब्सक्राइब खुरुकर इसो ऑफित बाद करुआए थोग मैं एक यह वाला कॉंसेट और दूसरा एक वाला कॉंसेट यह दोनों को ध्यान से देख लो बहुत बहुत इंपोर्टेन एक क्योंकि इसी सारे इहां पर क्या करेंगे कोश्चन को हम लोग यहां पर आगे बनाएंगे ठीक है? तो यह कम का 1st question पहला question आपको यह बोल रहा है यदि घंटे की स्वी 5 पे और मिनट की स्वी 3 पर हो तो दोनों के बीश मद्र कितनी डिगरी का कोन बनगा? ठीक है? घंटे को स्वी किस पर है? 5 पर है और मिनट को स्वी किस पर है? 3 पर है तो दोनों के मध्य में कितना डिग्री को अब देखो मिनट का सुझ कितने पर है तीन पर होगा तो मतलब कितना मिनट हुआ इसका मतलब वो किस पर होगा 15 मिनट पर होगा और गंटे का सुझ कितना मिनट होगा 25 मिनट दोनों के मध्य में कितना डिग्री का कितने मिनट काई है 10 मिनट का है कितने मिनट का है 10 मिनट का हम यह जानते हैं कि एक मिनत में 6 दिगरी का इतने दिगरी का इतना हो कितना अब होगा जब मिनट को सुझाइब क्या होगा फंदरा पे आएगा जब मिनट को सी फंदरा तीन पाएगा मतला 15 मिनट तो गंटे वाला आगे काइब प्लस करेंगे अब अगर सपोस्थ यह क्या होगा 15 इधर 25 इधर अगर यह बढ़ा है तो यह जो मिनट का एक्सटर डिगरी होगा वो प्लस होगा और अगर यह छोटा होगा मिनट का एक्सटर डिगरी होगा माइनस फोग याद रखना इस 15 मिन मतलब 15 इधर अधर यह कितना वह जाएगा इसलिए एक इतना हो जाएगा 67.5 इधर यह हमारा क्या होगा यह हमारा आगर आजाएगा तो यह हमारे पर साम you ठीक है जानते देखें दूसरा मंगलवार दो फर दो बजे गड़ी तीन मिनट पीछे और गुरुवार दो फर दो बजे घड़ी पांच मिनट आगे की तो ऊसने ठीक समय कब दिखाई घड़ी जलो और पस्ट की अच्छा कर तूसदेगन क से तूसदेगनन मिनट 1 describe हुआ इसमें 3 मिनट में चल रहा है मतलब 3 मैसस में है और यहाँ पर 5 शोत ऑए द अखान। इसका मतलब 20 में कित्ता कवर किया है 8-9 मिनट को कवर किया इसे इन तो इसका मतलब यहां पर क्या हुआ इस आठ मिनट को कवर कर रहा है कितने गंटे में तो एक मिनट में कितना कवर कर रहा है अड़तालीस बटे आठ मतलब कितना हुआ यह हमारे पास क्या हुआ छे घंटा एक मीनट को कवर करने में उसको एक मिनट को कवर और आद मझेशता है तो तीन मेंट को कवर करेंगा जो तीन निनट पेशी जल जा था ना वह तीन नियत आगे कवर करेगा तभी कहां पर रहा चाहिए गता है तो इस तीन मिनेत कवर या सुबा का यहां पर क्या बज़रा होगा दो é effek को यहां पता गण्टे उसमें प्यपितना बजयेगा सुबह आठ बजे घंडी क्या होगा राइट च्याम बताएगा और यह हमारा अंशर क्लेर हुआ ठीक है अगला तीन बचकर 35 में बच दोनों सुई के बीट में कित्ता बनेगा तीन बचकर 35 में ठीक पहला वाला कॉंसर्ट याद अखना तीन बचकर तीन मतलब 15 35 बीच में कित्ता है 20 मिनट एक मिनट 6 डिगरी 20 गुनिट 6 120 अब ये छोटा है ये छोटा यहाँ पर क्या होगा माइनस कितना डिगरी माइनस आपको दिया हुगा है 35 के हिसाब से कित्ता होगा 35 का आधा 17.5 डिगरी को माइनस करेंगे तो ये कितना हो जाएगा 102.5 डिगरी ये हमारा आंसा हो याद रखना अगर ये बड़ा होगा ये बड़ा होगा तो बीच में जो डिगरी होगा यहाँ पर क्या होगा जो एक्स्टा मिनट का डिगरी होगा वो यहाँ पर क्या होगा प्लस होगा और अगर ये छुटा होगा यहाँ पर क्या होगा माइनस होगा वो चीज को याद रहते हैं इंपॉर्टन कोश्चन है ध्यान से देख लो कि अगले कोश्चन पर आते हैं पतना स्टेशन से भागलपूर के लिए हर पच्पन मिनट में एक ट्रेन मतलब हर पैंतालिस मिनट के बाद एक ट्रेन पुस्ताच केंद्र से रोहित को ज्यात हुआ बीस मिनट पहले एक बस निकला है और अगला बस दस पैंतिस को है और हर पच्पन मिनट के बाद क्या है हर पच्पन मिनट के बाद बस है तो इससे जो पहले बस रहा होगा वह कित्टय बज रहा होगा 9श कर, 45-45 में पर कँछले वहारoben पार 29ऊ पर कितने हो जाएक안 बसौन चर लेकिन वहां पर पहुंचा तो ओला कि बीस में पहले जा चुक है इसका मतलब में मतलब जो रोहित है ना वह 20 मिनट लेट पहुंचा है तो सही टैम यहां पर क्या रहा होगा उसको 20 मिनट देंगे कि कितने बजेगा दस बजे उसका वहां पर क्या होगा बस का समय ठीक है ना याद होगा याद होगा याद होगा दरपन दरपन में क्या करेंगे करेंगे अपने को बिल्कुल जीवांगी लगाना है एक बच कर 30 मिनट का सबसे पहला आपको बता चुका हूं साथ में से 30 गया तो 30 हुआ गया में से गया कितने बचा 10 बचा का कितना हो जाएगा दस बच कर 30 मिनट ही हमारा आंसर होगा क्लियर ओके छे और साथ के बीच में चे और साथ के बीच में कब यहां पर क्या होगा तीन मिनट का यहां पर अंतर होगा यहां पर क्या होगा है तो फार्मूला होता है यह भी हैंड होगा एच इन्टू 30 प्लस माइनस यहाँ पर क्या होता है एंगल होगा ठीक है अब यहाँ पर क्या बोले छे और साथ की बीश्य मतलब 6 हमारे पास बेस होगा 6 हमारे पास क्या होगा 6 हमारे पास क्या होगा क्योंकि 6 बच करी कुछ-कुछ मिनट होगा तो 2 upon 11 डैकेट में आपर क्या होता है h into 30 plus minus 8 plus minus 8 अब हम लोग जब यहां पर लेते हैं h into 30 करेंगे अब उसका जो value अपन प्लस करेंगे 360 करें अगर मान लो 302 से ऊपर जा रहा है तो महां पर क्या लेंगे और 306 से कम आएगा अम आपर क्या लेंगे उसको जो सब्छेकर परThis यह आपके में अपक्य हो जायर जब गड़ी में आपके पास क्या होगा जब घड़ी तो पर आता है तो साथ से उपर आता है तो समझ जाएंगे वह यहाँ पर क्या होगा उसको हम लोग क्या करेंगे अब बोला है तीन मीनट एक मीनट में कितना डिगरी गयाप होता है तो इस तीन मीनट में कितने का गयाप होगा तीन गुलिट छे बराबर कितना होगा अठारा डिगरी हमारे पास होगा ठीक है 180 प्लस 18 हुआ यह हुआ 198 ठीक तो मतलब 2 upon 11 into 198 कि एक बार में और यह अठ्था बार में अठ्था दुनी कितना हो जाएगा 36 तो इसका मतलब 6 बचकर 36 मिनट ऐसा टाइम होगा जब दोनों के मद्य में क्या होगा यहां पर क्या होगा है अगर आपको पांच मिनट बोला है कितना हो जाएगा यह काम आएगा अगर अगर बोलेगा दोनों के मद्द्य में दोनों एक़ीदिशा में और और देख लो बहुत इंप्रेट फॉर्मूला है और हमारा क्या है बेस हमारा मंद मैं साड़े-चार बजे है और हर 4 गंटे बाद यह जाती है तो इसका मतलब जो पहले बालब बस में 1013 और एनॉस्मेंट के बाद के बाद हो रहा है रो स्ट के बाद साधे बाद को जा चुका है उसमें 20 के बाद इस में 20 जोड़े देंगे तो 12 बच का 15 Palmer यहां पर क्या होगा ऊच्योप हुआ ह् हुआ कि चाहिए अगला यह लगबग समय होता है यदि बारा बज़े गंटे के सुए एक साथ होगी तो कितने देवाद उन्हाववा एक साथ हो ठीक है ना बारा बज़े चलना चालो किया ठीक और गां देखिए अब दोनों साथ पर तीक यह बहुत तेजी से ट्रैवल करेंगा यह बहुत तेजी से ट्रैवल करेंगा यहां कर पहुंच आपक्षाव लेकिन यह जो है यह बहुत श्लोली यहां तक पहुंचा तो दोनों साथ तो इस बारा से एक के बीच में ऐसा कोई से टाइम नहीं होगा जब दोनों क्या करें एक साथ क्योंकि यहां से एक साथ हो चुका है इसके बाद तो यह बहुत तीजी सागे बढ़ेगा फिर अगली ब एक ऐसा ताइम होगा जब वो क्या करेगा उसको आपकर क्या करेगा दूनों क्या करेगा एक साथ होगा तुझे ना को सिंगो कॉंचर्ट को ध्यान समझेना बहुत इंपॉर्टेंट है से नहीं कि आपने हर बड़े में गलती कर दिया है ठीक है यह याद अतना बहुत अगले कोश्चन के आते हैं अगड़ी कि एक गड़ी सुभा आठ बज़ी अगर में दो बज़ी तक हुआ तो कित्ता गंटा खुआ हुआ छे एट फिकट्ना डिग्रेरी बने आधे न एक घंत बोलागा तो मिनन 화it 5 चलेगा और गंटे वाला कित्ता चलेगा एक घंताच चलेगा याद अश्व लेक्ट में तीज Еще được इस चे गंद में कीजिए 2 अधने माराго पहला गों ते ह döलो को ह्रुसे है एक दिन में दोनों गड़ी सुई एक साथ एक साथ पूरे एक दिन में याद है ना एक गंटे में एक बार तो बारा गंटे में ग्यारा बार याद आया बारा गंटे में ग्यारा बार एक दिन बोलेगा तो चौबिस गंटे में होगा चौबिस में कितना होगा ग्यारा दुनी यह सबसे पहले आख बता चुका हूँ ठीक है आपसे मिलेंगी आपसे मिलेंगी तो दोनों के मद्दे में कितना डिग्री गया पोगा जिरो डिग्री पोगा ठीक है ना तो इसका मतलब 2 अपॉन 11 10 बचकर ना 10 बचकर 2 अपॉन 11 इंटू क्या हो जाएगा बटे ग्यारा ग्यारा पंचे पच्पन पचाश बचेगा चबवन शे बटे ग्यारा यह हमारा अगर कहीं पर भी यूनिट में जीरो मिलता है क्योंकि हम जब किसी भी नंबर के यहां पर क्या करेंगे इन्टू थर्टी करेंगे इन्टू यहां पर क्या करेंगे थर्टी करेंगे इसका मतलब लास्ट में यहां पर क्या बचेगा जीरो बचेगा तो जिसमें लास्ट में जीरो बचेगा प्लस करेंगे अपन डैक्ली वह भी आंसर कर सकते हैं ठीक है लेकिन अगर मान दो ऐसा दो 8.50 से 20 मिनट पहले बैटक इस्तान पर पहुंचा देखो 8.50 से 20 मिनट पहले मतलब 8.10 को पहुंचा 8.10 को पहुंचे वह मालूम चला जोती को यह मालूम चला कि वह 40 मिनट डेर से आने वाले से 3 मिनट पहले आ गई है तिन नहीं है वह एक्चली 30 मिनट डेर है उससे 30 मिनट पहले है मतलब जो बंदा 40 मिनट लेट है जो बंदा 40 मिनट लेट है अगर मैं उससे 30 मिनट पहले यहां पर क्या चला मैं यहां पर क्या बोल रहा हूँ तो यहां पर क्या ओर्र यहां पर यहां पर क्या Ohh ले टू दर मैं अगला कई बारा बजने में बाईस सेकंड लेती है Alz तो यह हम जानते हैं यह जो 12 से 22 का संबंद है इसका कैसा ले रहे हैं कि 12 में समने क्या किया एक को माइनस की तो यह ग्यारा बचा है और ग्यारा दुन यह यह आपर क्या हुआ तो उसी प्रकार आठ बार में है ना बारा बार में कित्ता हो रहा है तो आठ बार में तो आठ में से एक माइनस कित्ता बचेगा साथ और साथ दुनी कितना हो जाएगा चलिए अगला कोशन देखते हैं पांच और छे के बीच में चार मिनट का अंतर होगा चार मिनट मतलब कित्ता हुआ चार गुनिच्छे चौबिस्टेगा ठीक है ना यादटना चौबिस्टेगा ठीक अब यहां पर क्या बोला है पाइब इंटु यहां पर क्या खिये पाच बसकर होगा ठीक पाच बसकर ही कुछ होगा यह तो पाच समाझ में दो बटे 11 इंटू पाच हाना पाइब इंटू 30 प्लस देट सो प्लस यहां पर क्या होगा 174 मुल्टिप्लाई के कितना हो जाएगा 368 अब यहां पर क्या हो जाएगा 17 तुजार थिफोर्टी अपन क्या हो जाए ग्यारा ग्यारा तीन बार में 35 अट्रा बचेगा तो एक पिरिया पर साइगा पी अपना जाएगा ठीक है गड़ी में 4 बजा है 180 डिग्री घुमेगा 180 डिग्री मतलब 180 बटे एक घंटे में 30 डिग्री होता है न तो 6 ठीक है तो 4 में 180 डिग्री घुमेगा तो 4 में 6 गंटा जोड़ेंगे तो कितना बच जाएगा 10 बजे अपना ऑप्शन नहीं दिया कि 10 बच दिया क्या नहीं तो इसमें ऐसे पर है चीक है तीन बच कर 20 मिनट पर कितने का अंकर होगा तीन तीन मतलब 15 20 ठीक है न पंदरा और यहां पर 20 हुआ ठीक तीन बच कर 20 मिनट दोनों सुट पर कितने का गैप होगा तीन बच कर 20 मिनट आ गया है न ठीक है तो यहां पर कितना पांच पांच गुनित तीस सुरी पांच गुनित छे पांच गुनित छे पांच गुनित छे कितना हो जाएगा 30 दिगरी होगा कि यह रुआ है अगला है अगला अगला है अगला है अगला है अगला है अगला है कि ग्यारा साथ से माइनस कर लो साथ वारा को चार अड़ा देश कि सोचना ही नहीं है कि अगला है अगला है अगला है अगला है कि क्या पोला है यह गड़ी के अंक्यों की स्थाम पर इंगलिश वर्ण माला को इस तरह रखा जाए कि आठ पर आर आठ पर आठ पर आठ इसी करह में अपन रखें ठीक है ना मनो ठीक है मनो पी क्यू अगर मैं देखा तो उल्टा चल रहा है मनो पी क्यू आर एस पी क्यू आर एस टी यू वी डबलू ठीक है कि उल्टा चल रहा अपने पास आर की स्थान पर आठ पर आर आठ पर आर साथ पर एस तो यह रखा है पी क्यू आर एस टी आर एस टी यू वी डबलू तीन के स्थान पर बोला है ना है टेक है तो क्या हो जाएगा डबलू इन में से कोई निया मताँ सब्सक्राइब कि तीज दिग्री कि बिल्कुल दिमाग नहीं लगाना जापन जानते ने क्या होगे जाद होगा जीरो और चार कि सुन्ने बन रहा है क्या चार प्लस छे सुन्ने बन रहा है हां बन रहा है तो यह अपना अच्छा कि गंटे के सुई तीन बजे पूर्व की दिशा में है तो किस समय को सुई पस्चिम को होगा यहां पर तीन बज़ता है फूरा फूरा ना लिए को जिसे बहुत बार अश्या करते हैं कि आपको गड़ी को तिल्ट करके दिया आब को जैसे यहां आपको यह फर बारा बज़त रहा है यहां बज़त ढ़े को जानीफ सेपागैन यह और यह फर 9 बज़ेगा लूठ है श्रेवा इस दोनों को एक तो यह तो जपीड मनें और आप उ stared यह कुछे ऐसा कर दो थीक तो यह मारा टॉपिक था क्लॉक का या दखना क्लॉक और कैलेंडर जोनों बहुत मस्ट है तो पिक के दोनों में इसे एल्टरेंट पॉशन आपको पूशन आपको पूशन है यह तो क्लॉक यह तो के लेंडर और अपने क्रिसमस अच्छी रही तो दोनों के दोनों पोषिल पोश्ट सकते हैं क्योंकि हम चौग पड़ चुके हैं कैलेंडरी पड़ चुके हैं मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए झाल झाल